नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel exam target academy पर। तो दोस्तों, आज हम संविधान के भाग के बारे में बात करेंगे। हम भाग के साथ साथ क्या-क्या हमारे अधिकार हैं और किस भाग में कौन से अधिकार आते हैं उन्हें हम बारी-बारी से पढ़ेंगे और हम आपको वीडियो के माध्यम से प्रत्येक चैप्टर वाइज हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों देख चलते हैं और साथ में अनुच्छेद भी बताएंगे, इस भाग में कौन-कौन से अनुच्छेद हैं। तो देखते हैं। तो संविधान का भाग वन यानी इसमें संघ और उससे क्षेत्र यानी यूनियन एंड इट्स टेरिटरीज अनुच्छेद एक से चार में ये बिलोंग करता है। तो राज्यों का संघ यानी अनुच्छेद वन राज्यों का संघ, इंडिया अर्थात भारत राज्यों का समूह न होकर राज्यों का संघ होगा। इसके अंतर्गत दो बातों का उल्लेख किया गया है। ए देश का नाम, बी देश की राजपद्धति। दूसरा पॉइंट है राज्यों के संघ को महत्व देने के कारण। ऑप्शन ए यानी ए पॉइंट है आपका भारतीय संघ राज्यों के बीच में कोई समझौते का परिणाम नहीं है। किसी भी राज्य को भारतीय संघ से पृथक होने का अधिकार नहीं है। अनुच्छेद दो नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना। यदि भारत यदि कोई भूमि अर्जित करता है या विजिट करता है या संधि करता है तो वह उसे किसी नए राज्य के रूप में या पूर्व में स्थापित राज्यों के अंतर्गत शामिल कर सकता है। दूसरा है नए राज्य के निर्माण के अंतर्गत वर्तमान में प्रचलित चार अंतर्राष्ट्रीय विधियों के अंतर्गत कार्य किया जाएगा। अब विधियां क्या-क्या हैं ये देखते हैं। ए यानी अभ्यर्पण, किसी राज्य का संप्रभु यानी पूरा या सत्ताधारी अपनी संप्रभुता का हस्तांतरण भारत को कर दे। बी है उपवृद्धि, प्राकृतिक कारणों से यदि किसी दूसरे राज्य का राज्य क्षेत्र भारतीय संघ में आकर मिल जाए तो वह भारतीय भूमि कहलाती है। सी यानी आवेशन, जब राज्य किसी ऐसे राज्य क्षेत्र पर दो दूसरे राज्य के कब्जे में न हो उस स्थान पर यदि संप्रभुता स्थापित हो जाए तो वह भूमि भारतीय भूमि कहलाएगी। डी लंबे समय तक बना रहना, जब किसी राज्य पर भारत लंबे समय तक शांति कायम रखे और उसका कोई संप्रभु न हो तो वह भारत की भूमि होगी। परंतु यदि भारत के किसी पड़ोसी देश के साथ सीमा का प्रश्न हो तो वह वहाँ पर ये विधियाँ लागू नहीं होंगी। केंद्रीय मंत्री यानी मंडल स्वतः निर्णय इसके बारे में लेगा, जैसे गोवा और पांडिचेरी को उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत में शामिल किया गया था।
अनुच्छेद थ्री, राज्यों के पुनर्गठन संबंधी संसद की शक्तियाँ इसमें हैं, अनुच्छेद थ्री के अंतर्गत आती हैं। तो इसमें पढ़ लेते हैं क्या क्या है। तो संसद किसी राज्य की सीमाओं में परिवर्तन कर सकती है अथवा दो राज्यों या उससे अधिक राज्यों को मिला सकती है या एक नए राज्य का निर्माण कर सकती है। दूसरा है किसी संसद यानी संसद किसी राज्य के नाम में परिवर्तन कर सकती है। तीसरा है किसी राज्य की सीमाओं को घटा या बढ़ा सकती है। अनुच्छेद चार यानी अनुच्छेद चार यानी एक दो तीन पर विधि बनाने का एकमात्र अधिकार संसद के पास है, यानी एक दो तीन अनुच्छेद जो हमने पढ़े थे और उन पर जो विधि बनानी है उसका एकमात्र अधिकार अनुच्छेद चार के अंतर्गत आता है, जो कि संसद के पास होता है। अनुच्छेद चार में यह व्यवस्था की गई है कि नए राज्यों का गठन अनुच्छेद दो के अंतर्गत आता है। ये नए राज्यों के निर्माण, क्षेत्रों, सीमाएं, नामों में परिवर्तन दो के अंतर्गत आता है को संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत संविधान संशोधन नहीं माना जाएगा। अतः इस तरह के कानून का साधारण बहुमत और साधारण विधायी प्रक्रिया के द्वारा पारित किया जा सकता है। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत संविधान का संशोधन नहीं समझी जाने वाली विधियां। ए यानी सेवंथ संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा दो द्वारा खंड टू के स्थान पर प्रतिस्थापित। बी सेवंथ संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा दो द्वारा उपखंड ख के स्थान पर प्रतिस्थापित। पैंतीसवें संशोधन के अधिनियम यानी उन्नीस सौ चौहत्तर की धारा दो द्वारा एक तीन उन्नीस सौ पचहत्तर से अंतःस्थापित। फिफ्थ संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचपन की धारा दो द्वारा परंतु के स्थान पर प्रतिस्थापित। ऑप्शन ई सेवंथ संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा उनतीस और अनुसूची द्वारा प्रथम अनुसूची के भाग एक या भाग ख के अंत विनिर्दिष्ट शब्दों और अक्षरों का लोप किया गया है। एफ अठारह संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छियासठ की धारा दो द्वारा अंतःस्थापित। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो और इसके लिए इसका अगला पार्ट फिर हम लेके आएंगे और हमारे साथ आप तैयारी करें, क्योंकि हमारा सपना आपको एक अधिकारी बनने देखना है। तो चलिए दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं इसके भाग दो में।